इस शबना मोचेंट फॉम औरा कनेक्शन आज हम इस पिकर कार्ट के माधियम से यह जानेंगे कि हमारा मंत कैसे रहेगा मन्त उफ नवेंबर कैसे रहेगा तो इसके लिए आपको क्या करना है आखे बंद करनी है और आपके सीधे हाथ को राइट हैंड को आपके हाट पे आपक सासे लेनी हैं लंबी सासे आप नाक से लेंगे और मुह से छोड़ेंगे और आप एक छोटा सा प्रेयर बोलेंगे अब आप चाहे तो ये वीडियो को पॉस कर सकते हैं और सबसे पहले जो कार्ड आपके आखों पे आता है आप रेजनेट करते हो वो कार्ड का नंबर आपको पिक करना है और आपको कमेंड बॉक्स में लिखना है ये कार्ड नंबर वन है ये कार्ड नंबर टू और ये कार्ड नंबर थ्री अगर आपने card number one pick किया है तो देखते हैं आपके लिए क्या message ये दर्शा आता है वाव, card आया है three of cups ये card से पता चलता है कि आपने पिछले मेहनों में बहुत मेहनत की है राद दिन एक कर दिया है आपको पता था कि ये काम करना बहुत कठीन है लेकिन आपने उसके बारे में जादा सोच चे बिना आपने उसको सफल करने पे focus किया है बहुत मेहनत की है और ये मन्त में आपके angels, guardian angels, spirit guide और सेंजूर बोल रहे हैं कि ये time आगया है आपको वो सारे hard work को enjoy करनी का आप ये महने में बहुत experience करोगे कि आपका जो काम है वो लोगों ने recognize करना शुरू कर दिया है बहुत सारे नई opportunities आप आने लगी है और आपको दिखेगा कि आपकी जो dreams है, आपकी जो सपने है वो पूरे हो रहे है और इस वज़े से आप देखोगे कि आपकी lifestyle में भी काफी सुधार आ गया है पर आप इस चीज का ध्यान रखे कि यहाँ पर चीजे खतम नहीं होती है आपको मेहनत करती रहनी है और उपर वाले आपको हमेशा इस तरह से मौका देती रहेंगे लाइफ को enjoy करने का अगर आपने card number 2 pick किया है तो देखते है क्या message है आपके लिए कौन सा card आया है card आया है king of cups इस cup के माध्यम से angels और archangels और सेन जूद आपको बताना चाहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा emotionally सोचते हो आपको इस दोर महने में आपकी thought और आपके emotions पे बहुत ज़्यादा काबू रखना है balance रखना है ना ज़्यादा सोचना है ना ज़्यादा भावक्त होना है आप बहुत intelligent हो smart हो अब वही time पर आप बहुत ज़्यादा emotional भी हो ये बार बार message आ रहा है कि आपको आपके emotions और आपके thoughts पे बहुत ज़्यादा balance रखना है balance relationship रखना है आपके heart और आपके दिमाग पर और साथी में आपको बहुत ज़्यादा maturity से हर situation को handle करना है और आप जब ये maturity से situations को handle करोगे तो आप देखोगे कि आपके इद्गिद जो negativity है उसको भी आप बहुत smartly और अच्छी तरह से handle कर पाऊगे और उसके वज़े से आपके घर में बहुत शान्ती और harmony बनीवी रहेगी अब बढ़ते हैं card no.3 की और अगर आपने card no.3 पिक किया है तो card आया है the herofant ये cards के मादिम से ये angels बताना चाहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा पढ़ाई पर ध्यान देते हो आपको बहुत knowledge और आप कोई चीज करना चाहते हो तो उसमें mastery पा सकते हो लेकिन ये time नहीं है कि ये सोचने का कि मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया है अब बस आपको और पढ़ने की जरवत है आपको detailing में जाने की जरवत है आपको research करने की जरवत है कोई चीज को आपको आधा अधूरा नहीं चोड़ना है आपको और मेहनत करनी है आपकी knowledge के उपर आपके focus के उपर तो आप इन knowledge पे और focus पे अब ध्यान दीजे और देखे कैसे आपने जो जो plan क्या है वो सारव in place आता जाएगा इस month में बहुत से लोगों का birthday होता है तो मेरे तरह से सभी को birthday की बहुत बहुत शुप कामना है जुड़े रहें बने रहें देखते रहें गुद बाई